नमस्कार, आप सभी का स्वागत है India News में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। तो दोस्तों, 22 जनवरी का इंतज़ार तो हर किसी को है, क्योंकि उस दिन हमारे राम जी ayodhya आ रहे हैं, प्राण प्रतिष्ठा है और इस वक्त पूरा भारत, पूरा विश्व जो है राम की धुन में लीन हो रखा है, राम की भक्ति में लीन है। तो इसी बीच हमारे साथ एक ram bhagat मौजूद हैं जिन्होंने राम जी को खुश करने के लिए एक अलग ही प्रण लिया था। तो सबसे पहले saroj mishra मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
मैम, पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि 22 जनवरी को हमारे राम जी ayodhya आ रहे हैं, तो इसको लेके आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत खुश हूँ, बहुत ही मन प्रफुल्लित है और बरसों की जो तपस्या है वो पूरी हो रही है। और मेरा तो बहुत सपना था कि ram lalla अपने जगह मंदिर बने और वहाँ पे स्थापित हों, तो आज वो सपना पूरा हो रहा है। बहुत खुश हूँ।
5 अगस्त 2020 जब आपने सुना कि हमारा जो ram mandir है वो वहीं बन रहा है जहाँ पे हमारे राम जी का घर था ayodhya, तो उस वक्त जो है पूरा देश खुश था, सबके मन में एक फीलिंग थी, कहीं ना कहीं सब इमोशनल हो गए थे, सबकी आंखों से आस-, आंसू आ गए थे। उस वक्त आपको कैसा फील हुआ था?
मुझे भी कुछ ऐसा ही फील हुआ था। मैं पूजा करके उठी थी और देख रही थी कि मोदी जी का लगातार टीवी पे दिखाया जा रहा है कि वो शिलान्यास कर रहे हैं। तो मैं 2 मिनट वहाँ खड़ी हुई और मैंने उसी समय संकल्प लिया कि मैं आज से रोज़ एक भज-, भजन गा के राम जी के चरणों में अर्पित करूँगी और यही मेरी सेवा होगी पूरे सनातन धर्म के लिए, भक्ति के लिए। तो मैं बस वही गाने लगी और उसी दिन, वो दिन है और आज का दिन है, नॉन स्टॉप गा रही हूँ। अ, इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड ने भी मुझे सम्मानित किया और उसमें मेरा नाम दर्ज हो गया है। बस ऐसे ही सिलसिला चलता रहा।
आपने उस दिन से आज तक 1251 गीत जो है राम जी की भक्ति में गा दिए हैं, तो आज आप कोई भजन हमारे दर्शकों को सुनाना चाहेंगे?
जी जी ज़रूर। और, अ, अब तो ऐसा लगता है कि राम काज कीने बिनु मोहे कहाँ विश्राम, तो उनमें से मैं एक आपको भोजपुरी का भजन थोड़ा सा सुनाती हूँ। राम पधारी प्रभु राम पधारी, अवध के राजा जी राम पधारी, राम पधारी प्रभु राम पधारी, अवध के राजा जी राम पधारी। हिया में बसी सब पीर उबारी, हे रघुराम जी रौरे तारी, राम पधारी प्रभु राम पधारी, अवध के राजा shri ram पधारी।
वाकई में मैम आपकी आवाज़ में बहुत स- मधुर है आपकी आवाज़ और आपने ये राम भजन जो गाया इसको सुन के कहीं ना कहीं मैं अभी इमोशनल हो रही हूँ क्योंकि मैं भी एक राम भक्त हूँ और मैं ayodhya से ही हूँ।
जी, जी, जी।
बस वही बात है कि हम काम करते हैं तो हम अपने घर नहीं जा पाते।
जी, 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 बिल्कुल।
मैं भी जा, मैं भी चाहती हूँ कि मैं भी 22 जनवरी को वहाँ जाऊँ।
हाँ।
आपको क्या, आप जाएंगी वहाँ पे?
मैं तो देखिए मेरा बड़ा उम, पुराना नाता है ayodhya से और मैं शादी से पहले पांडे थी और जी तो वो अ, मैं जाती थी जब पापा के साथ जाती थी वहाँ तो पापा से बोलती थी कि ये कैसा मंदिर है, टेंट बना हुआ है पापा और तो कहते थे कि हाँ बेटा, फिर पूरी अ, कहानी वो सुनाते थे मुझे।
मैं भी पांडे हूँ।
फिर बोलते थे कि कभी ना कभी मंदिर बनेगा। मैं भी सोचती थी कि हाँ ऐसा ज़रूर होगा। अभी जब 22 जनवरी को वहाँ पे इतना भव्य उद्घाटन हो रहा है तो सबकी इच्छा होती है कि ऐसे समय पे पहुँचे, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मेरी परफॉर्मेंस हो वहाँ। अगर बुलाया जाएगा, न्योता आएगा, निमंत्रण आएगा तो ज़रूर जाऊँगी, नहीं तो जैसा प्रभु चाहेंगे, जैसा वो करवाएंगे। है ना।
आप अपने, आपने जब ये प्रण लिया था कि आप डेली एक भजन गाएंगी 5 अगस्त 2020 से, उसके बाद आप प्रधानमंत्री जी से भी मिली, मोदी जी से मिली, तब आप उनसे मिली तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा उनसे मिलके?
बहुत सुंदर, बहुत अद्भुत, क्योंकि मुझे तो ऐसा लग रहा था कि मैं एक ईश्वर के सामने ही खड़ी हूँ। ऐसा व्यक्तित्व था उनका, सौम्य, विनम्र, बिल्कुल मुस्कुराता हुआ चेहरा। तो बहुत ही मैं बहुत ही उनको देख के भावुक हो गई, इनफैक्ट आंसू निकलने लगे मेरे। और उन्होंने बोला कि आपने संगीत की सेवा की है बहुत ज़्यादा और इसी तरह आप राम भजन गाती रहिए।
ओके मैम, हमने सुना है आपने एक गाने को यानी एक भजन को अलग-अलग भाषाओं में गाया है, टोटल 14 भाषाओं में गाया है, तो उस भजन की कोई 2-4 लाइनें आप सुनाएं अलग-अलग भाषाओं में।
अभी मैंने भोजपुरी सुनाई है और अभी मैं आपको अ, थोड़ा सा एक स्टेंजा जिसमें चार भाषाएं आ जाएंगी वो सुनाने की। हम्म। शुरुआत हर हर की शुरुआत जो मैंने अ, अ, विभिन्न भाषाओं में गाया है उसकी हिंदी से ही होती है। हम्म, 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 राम पधारो प्रभु राम पधारो, अवध के राजा shri ram पधारो, मन में बसो सब कष्ट निवारो, हे दुख भंजन तुम ही तारो, राम पधारो प्रभु राम पधारो, अवध के राजा shri ram पधारो। ओधम पतित एक शिव को आमी। बंगाली कूड़ो जग कूड़ो सब बानी। सिंधी भव सागर रा जीवनो डांका के। उड़िया जानकी वल्लभ पार कराओ। गुजराती राम पधारो प्रभु राम पधारो, अवध के राजा shri ram पधारो।
मैं निशब्द हो गई हूँ आपके सुर सुन के। बहुत अच्छी आवाज़ है आपकी मैम, बहुत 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 अच्छी। और राम जी ये जो आपकी आवाज़ सुन रहे हैं वो आपसे सच में खुश हो गए होंगे।
हाँ, कुछ लोगों ने तो मुझे ये बोला कि निश्चल होके गा रही थी, तो ये बोला कि राम जी ने आपको चुना है अपने इस कार्य के लिए, तभी आपको ये प्रेरणा मिली, तभी आपने ये कार्य शुरू किया। तो मैं कहती थी कि सब आप लोगों का की शुभकामनाएं हैं, प्यार है, आशीर्वाद है, लेकिन आज वाकई महसूस करती हूँ कि शायद उन्होंने मुझे ही चुना है इस काम के लिए।
वाकई में आप ही को चुना है, क्योंकि हमारी आवाज़ तो इतनी मधुर नहीं है, हम नहीं गा सकते, हम ऐसे ही थोड़े छोटे मोटे सिंगर बन सकते हैं, बस आपकी तरह नहीं बन सकते। मैम लास्ट सवाल है आपसे, अभी ram mandir pran pratishtha है तो आप डेली एक एक भजन लिखती हैं, मंदिर जिस दिन बन रहा है उसके लिए आपने कुछ तैयारी कर रखी है?
जी जी। बहुत बड़ी तैयारी की है, पूरी रामायण को संक्षिप्त में गाया है, पंद्रह मिनट में पूरी रामायण हुई है और उस पे एक्ट करूँगी, पूरा भाव करूँगी, थोड़ा बहुत नृत्य भी कर लेती हूँ तो उस पे पूरा भाव करूँगी। और ये ऐसा प्रोजेक्ट है जो अभी तक किसी ने नहीं किया है, मैं करने जा रही हूँ। राम जी की कृपा जैसी भी होगी, वो जैसा करवाएंगे वैसा करूँगी, बस आदेश तो उधर से ही होता है।
ये तो बात है। जाते जाते मैम एक भजन आप सुना दें।
हाँ, मैं सुना अ, सुनाना चाहती हूँ क्योंकि वो मेरे भजन बहुत दिल के करीब है। दो लाइनें गुनगुनाऊंगी मैं। नगरी हो ayodhya सी रघुकुल सा घराना हो और चरण हो राघव के जहाँ मेरा ठिकाना हो और चरण हो राघव के जहाँ मेरा ठिकाना हो। राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम, राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम, राम राम जय राजा राम, राम राम जय सीता राम। जय shri ram.
जय shri ram. थैंक यू मैम, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। एक बार हम दोनों मिलके बोल देते हैं जय श्री जय shri ram.
जय shri ram, जय shri ram.